नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब 24 घंटे होगी हर शहर और गांव में बिजली की आपूर्ति। डोरांडा कोषागार मामले में Lalu Prasad Yadav की परेशानी बढ़ी। घर बनाने के साथ ही बने घर की मरम्मत के लिए भी सरकार देगी रुपए। एक बार फिर बढ़े petrol diesel के दाम। बिहार सरकार का सौर ऊर्जा पर पूरा जोर। अब चले बढ़ते हैं बिहार की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। अब 24 घंटे होगी हर शहर और गांव में बिजली की आपूर्ति। बिहार में बिजली की आपूर्ति आज से करीब कुछ साल पहले पर्याप्त मात्रा में नहीं हो पाती थी। शहरों में तो जरूरत पूरी हो जाती थी, लेकिन कितने गांव में तो बिजली की तारें भी नहीं पहुंचती थी। लेकिन इधर कुछ सालों में बिजली की आपूर्ति पर जोर शोर से काम किया गया है। इसके बाद अब बिहार के अधिकतर सभी गाँव में बिजली की आपूर्ति की जा रही है। वहीं अब राज्य के सभी शहरों और गांव में 24 घंटे बिजली की आपूर्ति सुनिश्चित की जाएगी। इसको लेकर राज्य सरकार बिजली के आधुनिकीकरण पर तेरह हजार करोड़ रुपए खर्च करने की योजना बना रहे हैं। इस बात की पुष्टि खुद ऊर्जा मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव ने की है। डोरांडा कोषागार मामले में Lalu Prasad Yadav की बढ़ी परेशानी। डोरांडा कोषागार मामले में Lalu yadav की परेशानी कम होती हुई नहीं दिखाई दे रही है। आपको बता दें कि डोरांडा कोषागार में निकासी मामले में राजद सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav समेत चारा घोटाले के अन्य सजायाफ्ता के खिलाफ ईडी में नया केस दर्ज किया है। प्रदर्शन निदेशालय ने बीते महीने भी चारा घोटाले के दो अन्य कांडों में मामला दर्ज किया था। मालूम हो कि एक सौ उनचालीस करोड़ की डोरांडा कोषागार से अवैध निकासी मामले में लालू प्रसाद समेत अन्य आरोपियों को कोर्ट ने दोषी पाया था और अब सीबीआई कोर्ट के फैसले के आधार पर ईडी ने इस संबंध में prevention of money laundering act के संगत धाराओं के तहत नया केस दर्ज कर दिया है। घर बनाने के साथ ही बने घर की मरम्मत के लिए भी सरकार देगी रुपए। बिहार के आवास विहीन के लिए बड़ी खुशखबरी है। केंद्र सरकार के प्रधानमंत्री आवास योजना से बिहार को बड़ा फायदा हुआ है। जी हां, बिहार में आवास से वंचित लोगों के लिए ये खुशखबरी है। बिहार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने कहा है कि वित्तीय वर्ष 2022-23 के बजट में पीएम आवास योजना के तहत देश में सर्वाधिक कोटा बिहार को मिला है, जिसमें कुल ग्यारह लाख उनचास हजार आवास का आवंटन मिला है। इसके लिए तेरह हजार आठ सौ करोड़ रुपए केंद्र सरकार देगी। यही नहीं, सरकार इकतीस मार्च दो हजार दस से पहले बिना बने आवासों की मरम्मत के लिए भी पचास हजार रुपए देने वाली है। इस बार Bihar Board Inter टॉपरों में लड़कों का रहा दबदबा। Bihar Board की तरफ से बीते दिन इंटर रिजल्ट घोषित कर दिया गया। इंटर रिजल्ट में इस बार टॉपर की लिस्ट में छात्रों का दबदबा देखने को मिला। वहीं ओवरऑल की बात करें तो इसमें बेटियों ने बाजी मारी है। साइंस, आर्ट्स और कॉमर्स तीनों क्षेत्रों में पहले स्थान पर इस बार लड़कों ने कब्जा जमाया। आपको बता दें कि ओवरऑल टॉप फाइव में इस बार कुल उनतीस बच्चे शामिल हुए, जिसमें से कुल इक्कीस लड़के हैं। इंटर की परीक्षा में इस बार कुल तेरह लाख पच्चीस हजार सात सौ उनचास स्टूडेंट्स शामिल हुए थे। इनमें से छह लाख तिरासी हजार नौ सौ बीस और छह लाख इकतालीस हजार आठ सौ उनतीस छात्राएं थी। इनमें लड़कियों की प्रतिशत बयासी दशमलव तीन नौ प्रतिशत और लड़कों का परसेंटेज सत्तर दशमलव शून्य चार प्रतिशत रहा।
इस बार महंगी Holi मना रहे हैं बिहार के लोग। पूरे बिहार में अभी Holi का माहौल है। बाजार में भी चारों तरफ रंग गुलाल और पिचकारी से रौनक पसरी हुई है। ऐसे में आइए जानते हैं कि क्या राजधानी पटना में रंग और गुलाल की कीमत, जैसा कि भारत में चाइना के सामानों को खरीदने के से लोग परहेज करते हैं, ऐसे में Holi पर दुकानों में चाइनीज सामान नहीं देखने को मिल रही है। ये भी वजह है कि बाजारों में सामानों की कीमतों पर बड़ा असर पड़ा है। इसके बाद petrol डीजल की कीमत भी आसमान छूती जा रही है। इसका असर भी Holi के सामानों पर पड़ा है। पिचकारी और अन्य सजावटी सामान करीब बीस प्रतिशत महंगी हुई है। इसके बाद कोरोना की वजह से व्यापारी ने दुकानों में माल भी कम ही मंगवाए हैं। तो ऐसे में कुल मिलाकर के इस बार Holi में महंगाई का असर लोगों की जेबों पर भी पड़ रहा है। एक बार फिर बढ़े petrol डीजल के दाम। बढ़ते पेट्रोलियम के दाम ने आम जनजीवन को त्रस्त कर दिया है। आपको बता दें कि एक बार फिर से तेल कंपनियों ने petrol डीजल का दाम बढ़ा दिया है। गुरुवार को तेल कंपनियों ने अपने नए petrol डीजल के दाम जारी किए हैं। इसके साथ ही बुधवार को बिहार में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव छह शून्य रुपए था, जो कि बढ़कर एक सौ सात दशमलव आठ आठ रुपए हो गया है। वहीं डीजल बयानवे दशमलव छह छह रुपए से बढ़कर बानवे दशमलव नौ दो रुपए हो गया है। वहीं राजधानी पटना की बात करें तो यहां तेल के दामों में गिरावट देखने को मिली है। पटना में पेट्रोल एक सौ पांच दशमलव नौ शून्य रुपए और डीजल इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर बिक रहा है। Holi में झेलनी पड़ेगी सूरज की तपिश। बिहार में गर्मी तेजी से बढ़ रहा है। सुबह दस बजे के बाद ही तल्ख सूरज की किरणें लोगों को परेशान करना शुरू कर चुकी है। ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि जून जुलाई के समय में बिहार का तापमान पिछले दस साल का रिकॉर्ड तोड़ने वाला है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार राजधानी पटना के अधिकतम तापमान सामान्य से चार डिग्री की वृद्धि के साथ पैंतीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किए गए हैं, जबकि न्यूनतम तापमान सामान्य से तीन डिग्री ऊपर चढ़ने के साथ उन्नीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया है। वहीं चौबीस घंटे के बाद प्रदेश का तापमान चालीस डिग्री के आसपास रहने का पूर्वानुमान है। इससे Holi के दिन लोगों को तपिश झेलनी होगी। पोस्टर लेकर मुख्यमंत्री को खोज रहे हैं राजद विधायक। सोमवार को बिहार विधानसभा में मुख्यमंत्री और विधानसभा अध्यक्ष के बीच हुई बहस के बाद विपक्ष मुख्यमंत्री के पीछे हाथ धोकर पड़ गया है। हालांकि सदन में हुई बहस के बाद विधानसभा अध्यक्ष और मुख्यमंत्री की मुलाकात तो हुई, लेकिन फिर भी विपक्ष अभी भी मोर्चा खोले हुए है। यही नहीं, राजद के विधायक तो सदन में अंदर पोस्टर लेकर के मुख्यमंत्री को खोज रहे थे। अब बाहर भी राजद के विधायक पोस्टर लेकर दिखाई दिए हैं कि मुख्यमंत्री कहां है। राजद विधायक का यह भी कहना है कि भाजपा के मंत्री इसलिए कुछ नहीं बोल रहे हैं क्योंकि उन्हें डर है कि उनका मंत्री पद ना चला जाए, इसलिए स्पीकर के अपमान का घूंट पीकर कुछ नहीं बोल रहे हैं। बिहार सरकार का सौर ऊर्जा पर पूरा जोर। सौर ऊर्जा को सही उपयोग में लाया जाए, इसके लिए बिहार सरकार पूरी कोशिश कर रही है। इसके लिए विधानसभा में चल रहे बजट सत्र में ऊर्जा विभाग का ग्यारह हजार चार सौ पचहत्तर दशमलव नौ सात करोड़ का बजट पास हो गया है। ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव ने कहा है कि दो हजार पांच में बिहार में विद्युत की अधिकतम मांग सात सौ मेगावाट थी, जो साल दो हजार इक्कीस में बढ़कर नौ हजार छह सौ सत्ताईस मेगावाट हो गई है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हम लोगों का जोर सौर ऊर्जा पर है और लोगों को कैसे बेहतर बिजली मिले इस पर काम हो रहा है। हालांकि विपक्ष के हंगामे की वजह से वो ज्यादा कुछ नहीं बोल पाए।
दिल्ली में पंद्रह दिवसीय बिहार उत्सव शुरू। बिहार स्थापना दिवस का दिन नजदीक आ रहा है। प्रतिवर्ष 22 मार्च को मनाया जाने वाला 15 दिवसीय बिहार उत्सव बुधवार से दिल्ली में शुरू हुआ, जो कि 31 मार्च तक चलेगा। आईएनए दिल्ली हाट में बिहार उत्सव 2022 के पहले दिन बुधवार को उद्योग निदेशक रुपेश कुमार श्रीवास्तव मौजूद थे, जिन्होंने इस अवसर पर बताया कि बिहार उत्सव 2022 में इस बार बिहार के प्रसिद्ध हैंडलूम एंड हैंडीक्राफ्ट के उनसठ स्टॉल लगाए गए हैं, जिसमें बिहार के प्रसिद्ध भागलपुरी सिल्क और हस्तशिल्प एंड हैंडीक्राफ्ट को प्रदर्शित किया गया है। बिहार उत्सव के माध्यम से बिहार के कलाकारों को अपना हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट के उत्पादों की बिक्री और सह प्रदर्शनी और मार्केटिंग का अवसर मिलता है। आपको बता दें कि पिछले साल कोरोना की वजह से बिहार उत्सव का आयोजन नहीं हुआ था, लेकिन इस बार कुल पंद्रह दिनों तक ये उत्सव मनाया जाएगा। मुख्यमंत्री से बहस के बाद विधानसभा अध्यक्ष का सदस्यों के नाम संदेश। बिहार विधानसभा में सोमवार को हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और विधानसभा अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा में बहस के बाद मामला काफी उलझ गया। विपक्ष ने विधानसभा अध्यक्ष के पक्ष में आकर मुख्यमंत्री के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। इसके बाद मामला शांत हो, इसके लिए मुख्यमंत्री और विधानसभा अध्यक्ष ने मुलाकात की। इसके बाद ही बुधवार को सदन में दोनों उपस्थित हुए। इसके बाद विधानसभा अध्यक्ष ने सदस्यों के नाम संदेश जारी किया। विधानसभा अध्यक्ष ने कहा कि बीते दिनों जो कुछ भी हुआ उसे इस पवित्र सदन की गरिमा के लिहाज से कतई उचित नहीं कहा जा सकता। उन्होंने कहा कि बीते दिनों जो कुछ भी हुआ है वो दोबारा ना हो, इसके लिए विधानसभा अध्यक्ष ने अटल जी की चार पंक्तियों को भी दोहराया। Sanjay Jaiswal ने सात में से एक मेगा टेक्सटाइल पार्क बिहार को देने का किया आग्रह। बिहार में औद्योगिक विकास को लेकर सरकार सजग है और दिन प्रतिदिन इसके लिए कोई न कोई ठोस कदम उठा रही है। इसी कड़ी में बिहार सरकार के उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन ने भी विधानसभा में इस संदर्भ में विशेष जानकारी दी। उद्योग मंत्री ने कहा है कि केंद्र सरकार की मैत्री योजना के तहत अगर बिहार को टेक्सटाइल पार्क आवंटित करती है तो इसका निर्माण पश्चिमी चंपारण में होगा। जी हां, बिहार भाजपा प्रदेश अध्यक्ष Sanjay Jaiswal ने केंद्र सरकार के उद्योग मंत्री को इस संबंध में पीएम मैत्री परियोजना के तहत सात मेगा टेक्सटाइल पार्कों में से एक बिहार को देने का आग्रह किया है। Sharad Yadav की पार्टी 20 मार्च को होगी Lalu yadav की पार्टी में शामिल। Sharad Yadav की पार्टी लोकतांत्रिक जनता दल का राजद में विलय होने की उम्मीद है। इसको लेकर के इसका आयोजन दिल्ली में Sharad Yadav के आवास सात तुगलक रोड पर 20 मार्च को होने वाला है। इसकी जानकारी खुद Sharad Yadav ने दी है। Sharad Yadav ने कहा कि देश की मौजूदा स्थिति को देखते हुए जनता परिवार को एक साथ लाने का प्रयास कर रही है। Sharad Yadav ने कहा कि स्वास्थ्य कारणों की वजह से वो अपने प्रयासों को लंबे समय तक आगे नहीं बढ़ा सकते, इसीलिए लोकतांत्रिक जनता दल का राष्ट्रीय जनता दल में विलय करने की योजना है। मालूम हो कि Lalu yadav और Sharad Yadav के बीच काफी पुराना राजनीतिक संबंध है। राजनीति के शुरुआती दौर में दोनों छात्र नेता हुआ करते थे। सड़क नहीं होने के कारण पैदल ही अपने संसदीय क्षेत्र में घूमते थे मुख्यमंत्री। बीते बुधवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बाढ़ लोकसभा क्षेत्र के दौरे पर निकले थे, जहां वो चंडी विधानसभा के अलग अलग इलाकों में घूमे और अपने पुराने साथियों से मुलाकात की और हाल लिया। इस बीच मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि हम लगातार अपने पुराने इलाके में घूम रहे हैं, हमें आप सभी ने हमेशा से बहुत सम्मान दिया है। आप लोगों ने मुझे सांसद बनाया था। जब हम यहां से सांसद थे तो उस समय सड़कें नहीं होने के कारण पैदल ही अपने संसदीय क्षेत्र में घूमते रहे। नई पीढ़ी के लोगों को इसकी जानकारी नहीं होगी हम, लेकिन जब हमें मुख्यमंत्री के रूप में काम करने का मौका मिला, इस इलाके में जो संभव है उसे करते आए हैं और करते रहेंगे।
हरभजन सिंह को दी जा सकती है इस बार बड़ी जिम्मेदारी। हाल ही में इंटरनेशनल क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास ले चुके हरभजन सिंह अब राजनीति की दुनिया में कदम रखने जा रहे हैं। दरअसल आम आदमी पार्टी और पूर्व क्रिकेटर हरभजन सिंह को पंजाब से राज्यसभा भेजने की संभावनाएं बन रही है। इसके साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि हरभजन सिंह को स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की कमान दी जा सकती है। दरअसल पंजाब के नए मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान और हरभजन सिंह को करीबी दोस्त माना जाता है। हाल ही में पंजाब में आपकी बड़ी जीत के लिए भगवंत मान को बधाई भी दी थी। इससे कयास लगाए जा रहे हैं कि हरभजन सिंह को ये बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है शंकर मुखिया, अरुण कुमार सिन्हा, रघुनाथ प्रसाद, सचिन कुमार, संतोष कुमार यादव, रंजीत कुमार मिश्रा, रवि कुमार राज, विकास कुमार यादव, गोल्डन कुमार यादव, लखीराम सोरेन, मोहम्मद महमूद। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार आपके क्षेत्र में वर्तमान में कितने घंटे की बिजली आपूर्ति होती है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।